आप मेरे हाथ में गुलाब देख रहे होंगे और ये गुलाब दरसल हमें देश के पहले प्रथानमंत्री पंडित जवालनार नहरू की भी याद दिलाता है कि उन्हें गुलाब से बेहद प्रेम था और आप पुरानी तस्वीरों में देखेंगे उनके कोट पर गुलाब पैदा हुए थे और आज 134 वी जैनती पूरा देश मिलकर बना रहा है बच्चे जहें बच्चों से उन्हें बहुत लगाव था बहुत प्रेम था यही कारण है कि बच्चे जहें उन्हें चाचा नहरू भी कहते थे और बच्चों को वो देश का भविश्य मानते थे और बच्चों को लेकर कहीन है बाल दिवस की तौर पर भी 14 नवंबर को मनाया जाता है आपको बदा दे कि 1964 जो की 27 मही 1964 में पंडे जी का जब देहांत हो गया था पंडे जवालना नहरू कारदेश की प्रथम प्रधानमंत्री घा उसके बाद से उनकी जहिंती 14 नवंबर को जो बच्चों को लेकर जो है पंडे जवालना नहरू मानते थे कि बच्चे बागों में खिली उसकली की तरह होते हैं जिनकी परवरिश बहुत साथानी और नर्मी से करनी चाहिए क्योंकि वो देश का भविश्य है यही कारण है कि आज का दिन जो 14 नवंबर की तारीक है वो ब अधर में ही की थी जो प्राइवेट ट्यूटर होते हैं उसके जरीयों उन्होंने पढ़ाई की थी फिर उसके बाद वो लंदन चले रहा है वहां से उन्होंने लौ की और 1912 में वो भारत वापस लोटे यहां पर इलाबाद हाई कोट में बतो और बगील उन्होंने अपने को एन्रोल कराया दीरे दीरे राजनीती में उनका रुच्छान बढ़ता चला गया सोतनतता आंदुलनों में वो भाग लेने लगे और ऐसे कई आंदुलनों में उन्होंने पार्टिसपेट किया और उनके कारेकाल के अगर बात करें प्रथान मंत्री उस दौर के वो रहे च चिक्षेंट संस्थान और कई अन्य संस्थान खुले जिसमें की प्रतिष्टित आयाइटी आयम इसके डावा एम्स खुला डी आर्डियो इस रो तो एक आधुनिक भारत के निर्माता के तौर पर भी उनको याद किया जाता है तो ज़रूरिया 14 नमबर आप भी जो है बच चिल्वन्स देप